साथियों, आज मैं देश के उन नव जमान वोटरों से भी आगर करना चाहता हूँ जो इस चुनाव में पहली बार बोट डालेंगे और ये बड़े गर्व की बात है ये वो वोटर है जिनका जन्मा 21 सदी में हुआ है ये वो वोटर है जो 21 सदी में पहली बार देश की सरकार चुनने जा रहे है लोग सभा के लिए वोट देने जा रहे है और इसलिए 21 सदी के ये महत्वपुन मद्दाता जो पहली बार के वोटर है मैं आपके लिए कुछ बाते करना चाहता हूँ बेश के फर्स्ट राइमर वोटरों के साथ मैं आज शत्रपति सिवाजी महाराज की पुन्य भूमी की धरती से बात करना चाहता हूँ मेरे फर्स्ट राइम वोटर्स आपने देखा होगा कि हमारे हाँ कई परीवारों में देखने को मिलता है कि किसी भी बेटे या बेटी को कहीं काम मिल जाता है नोकरी मिल जाती है कमाई हो जाती है और फर्स्ट राइम जब उसको सेलरी मिलती है अगर दुकान करता है तो पहली बार जो कमाई होती है छोटा मोटा कोई भी कारोबार होता है पहली जब कमाई होती है हमारे देख में जाजातर बेटे बेटी क्या करते हैं पहली कमाई खुद के लिए नहीं रखते हैं मन में सोचते हैं कि जाकर के मां के चरणों में रखूंगा या जाकर के अपनी कोई आराज्य देवी होगी उस मंदीर में जाकर के चड़ा दूँगा या अपनी छोटी बहन होगी तो पहली कमाई उसको दे दूँगा ऐसा आज भी होता है कि नहीं होता है हम पहली कमाई दे देते हैं यह देश की परंपरा है मैं आप से कहना चाहता हूँ मेरे देश के फरस्ट राइम वोटर को आप भी संकल्प किजिए कि पहला वोट आपका जो आपके जीवन की एतिहासिक गड़ी है आपके जीवन पर याद रहेगा कि पहला वोट कब डाला कहां डाला कौन सा चुनावता किसको डाला यह जीवन पर याद रहने वाला है हर किसी को पहली गटना याद रहती है मैं ज़रा कहना चाहता हूँ क्या आपका पहला वोट पाकिस्टान के बाला कोट में एर स्ट्राइक करने वाले वीर जमानों के नाम समर्पिद हो सकता है क्या मैं मेरे फर्स्ट टाइम वोटर से कहना चाहता हूँ कि आपका पहला वोट पुलगावा में जो वीर शहीद हुए उन वीर शहीदों के नाम आपका वोट समर्पिद हो सकता है क्या मैं फर्स्ट टाइम वोटर को कहना चाहता हूँ क्या गरीब को पक्का घर मिले इसके लिए आपका वोट समर्पिद हो सकता है क्या X20 को कहना चाहता हूं किसान के खेत में पानी पहुँचे इसके लिए आपका पहला परुट जाना चाहिए कि नहीं जाना चाहिए मैं मेरे ज panels प्रको कहना चाहिए कका जगता हूं कि गरीब को बांकि किन् तर्म जो ऑ meget और श्यमान भारती उजना सफल har इसके लिए आपका वोट जाना चाहिए कि नहीं जाना चाहिए मेरे नए वोटर, मेरे फर्स टाइम वोटर आप ताई कीजिए कि आप इस बार वोट सिर्फ और सिर्फ देश के लिए देंगे आप अठाना साल के हो गए देश ने आपको कौथ कुछ दिया है आप 18 साल के हुए आपको समाज ने बहुत कुछ दिया है 18 साल की जिंदगी में आपके परिवार के साथ साथ किसी सिक्षक ने आपको पढ़ाया होगा बिमार हुए होंगे तो किसी ने आपकी बिमारी के उपचार किया होगा आपको आर्थिक मुसिबत होगी तो किसी ने आपको आर्थिक मदद की होगी इस उमर को बनने में आई जीवन को बनने में समाज ने आपको कुछन को दिया है अब इसलिए पहला वोट किसी भी गलती के बिना सिरफ और सिरफ देश के लिए देश को मजबूत बनाने के लिए एक मजबूत सरकार बनाने के लिए दीजिए और मैं फर्स टाइम बोटर को कहता हूँ, आप गर्व से कह सकेंगे, आप अगर कमल पर बटन दबाएंगे, या आप धनूस्तीर पर बटन दबाएंगे, आपका वोट सीधा सीधा मोधी के खाते में जाने वाला है।